Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज हम लोग इस वीडियो में idioms and phrases का पार्ट सेवन करेंगे। अप टू पार्ट सिक्स मैंने सारे ही वीडियोस बना दिए थे एंड I hope आपने वो सभी वीडियोस देख लिए होंगे। तो now without wasting much time हम अपना ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि हमारा पहला इडियम क्या है। पहला इडियम दिया है हमें to rest on one's laurels. देखिए लॉरेल्स का मतलब होता है जब भी हमें कुछ उपलब्धि होती है तो इसलिए हमें प्रशंसा या फिर सम्मान मिलता है, इसे ही हम बोलते हैं लॉरेल। और to rest on one's laurels इसका मतलब हो जाएगा पुरानी ख्याति पर संतोष किए बैठे रहना। मतलब अगर एक बार मुझे कुछ उपलब्धि हो गई, अगर मैंने एक बार कुछ अचीव कर लिया तो उस अचीवमेंट के बाद मुझे इतना ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा कि मैं आगे और मेहनत ना करूँ कुछ और अच्छा या बड़ा अचीव करने के लिए। इसे ही बोलते हैं to rest on one's laurels. तो इसका सही आंसर क्या होगा वो जानने के लिए हम ऑप्शंस को देखते हैं। ऑप्शन ए देखिए, to cease to strive for further glory, मतलब और ज़्यादा यश या सम्मान पाने के लिए मेहनत करना बंद कर देना, खुद को मेहनत करने से रोक लेना, ये हो जाएगा। ऑप्शन बी है टू बी लेजी, मतलब आलसी होना। Option C is to be proud of one's victory, मतलब अपनी जीत या अपनी विजय के लिए गौरवान्वित महसूस करना। And option D is to die, मतलब मरना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा option A, to cease to strive for further glory, मतलब और ज़्यादा यश या सम्मान पाने के लिए मेहनत करने से खुद को रोक लेना। तो होप आपको ये इडियम क्लियर है, इसका मीनिंग क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले इडियम की तरफ। अगला इडियम दिया है हमें to call on the carpet. अब to call on the carpet का मतलब हो जाएगा टू रेप्रीमेंड अ सबऑर्डिनेट, मतलब जो आपका जूनियर है, आपका जो सबऑर्डिनेट है, उसको डांटना या फटकार लगाना, इसलिए क्योंकि उसने कोई गलती की हुई होती है। अगर आपका जूनियर कोई गलती कर देता है तो उसे बुला के उसे डांट फटकार लगाना और उसे बोलना कि उसने जो गलतियां की हैं वो क्यों की हैं, क्या कारण था, जो भी चीज़ें हैं उन सबको एक्सप्लेन करना, इसे ही बोलेंगे to call on the carpet. तो इसका आंसर क्या होगा वो जानते हैं हम लोग। ऑप्शन ए देखिए, सब्जेक्ट टू क्रिटिसिज्म, ये नहीं है। Option B is to summon for a scolding, मतलब डांट फटकार लगाने के लिए किसी को बुलाना। Option C is a heartfelt welcome, मतलब हार्दिक स्वागत करना। And option D is on the ground. On the ground का मतलब होता है किसी बात का आधार या फिर कारण। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option B, to summon for a scolding, मतलब अपने जूनियर को गलती करने पे बुलाना और फिर उसे डांट फटकार लगाना और उसे कहना कि जो गलती की है उस गलती का रीज़न एक्सप्लेन करो। तो यही मतलब हो जाएगा to call on the carpet. Hope आपको ये वाला इडियम क्लियर है।
आगे बढ़ते हैं अगले Idioms की तरफ। अगला Idioms दिया है हमें टू फाइट शाई ऑफ। अब इसका मतलब हो जाता है to try to avoid something, किसी चीज़ को अवॉइड करना, नज़रअंदाज करना या फिर किसी चीज़ से दूरी बना के रहना, है ना, डिस्टेंस मेंटेन करके रहना, ये मतलब हो जाएगा टू फाइट शाई ऑफ। अब हम देखते हैं ऑप्शंस और इसका सही आंसर क्या होगा वो जानने की कोशिश करते हैं। ऑप्शन ए देखिए, टू कीप अलूफ फ्रॉम, मतलब किसी से दूरी बना के रखना। Option B is to fight social evils, मतलब जो सामाजिक बुराइयां हैं उनसे फाइट करना। Option C is to be bold, साहसिक होना। And option D is to fight and win, लड़ाई करना और जीत जाना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option A, to keep aloof from, मतलब दूरी बना के रखना, किसी को अवॉइड करना, इग्नोर करना। तो टू फाइट शाई ऑफ मतलब दूरी बना के रखना, अवॉइड करना किसी को। तो होप आपको ये वाला Idiom भी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले Idiom की तरफ। अगला Idiom दिया है हमें to weather the storm. To weather the storm का मतलब होता है सर्वाइव डिफिकल्टीज, मुश्किलों से बच जाना, मतलब to reach the end of a very difficult situation without too much damage. अब देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, जब भी कोई शिप है, मतलब जब भी कोई समुद्री जहाज है, वो जब भी पानी में से जाता है और अगर कोई तूफान आ गया, अगर कोई स्टॉर्म आ गया, तो भी वो बिना ज़्यादा डैमेज हुए एक किनारे से दूसरी जगह पे पहुंच जाता है। इसे ही बोलते हैं टू वेदर द स्टॉर्म, मतलब बहुत ज़्यादा नुकसान के बिना मुश्किलों में बच जाना, इसे ही बोलेंगे टू वेदर द स्टॉर्म। अब ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए दिया है to face a crisis, option B is to survive a crisis, option C is to be the victim of a crisis और ऑप्शन डी है टू क्रिएट क्राइसिस। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option B, to survive a crisis, मतलब मुश्किलों में संकट की घड़ी से बच निकलना, इसे ही बोलेंगे टू वेदर द स्टॉर्म। तो होप आपको ये वाला Idiom क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले Idiom की तरफ। ये Idiom दिया है हमें इन सैकक्लोथ एंड एशेस। अब इसका मतलब हो जाएगा कि सामाजिक तौर पे शोक भाव प्रकट करना, ये मतलब हो जाता है इन सैकक्लोथ एंड एशेस, मतलब कि अगर कोई गलती की है तो पब्लिकली जो दुख है उसको एक्सप्रेस करना, इसे ही बोलेंगे इन सैकक्लोथ एंड एशेस। अब ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन दिया है to cremate, option B is in a state of great mourning, option C is dirty clothes and option D is cheap clothes, मतलब सस्ते कपड़े। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option B in a state of great mourning, मतलब बहुत ज़्यादा शोक के भाव में होना और सार्वजनिक रूप से अपनी गलती को एक्सेप्ट करना और शोक जताना। हिंदी में आपने सुना होगा टाट ओढ़े और भस्म लगाए, यही मतलब हो जाएगा इन सैकक्लोथ एंड एशेस का। तो होप आपको ये वाला Idiom भी क्लियर होगा। फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ Idioms डिस्कस किए हैं। आई होप आपको इन सभी के मीनिंग क्लियर होंगे। अगर स्टिल कोई डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.